Friends, welcome to stay home and keep learning. तो फ्रेंड्स, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको आर्टिकल और नाउन पढ़ा दिया था, ठीक है। नाउन के क्वेश्चंस भी दिखा दिए थे, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। और मैंने एक और वीडियो बनाया था, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन दिखाए थे कि किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं और किस टॉपिक से क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो देख लो, जिससे कि आपको एग्ज़ाम में थोड़ी बहुत हेल्प मिले। ओके, तो मैं थोड़ा प्रो प्रोनाउन के बारे में बता देती हूँ, उसके बाद फिर कुछ क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो प्रोनाउन होता क्या है, ठीक है। तो प्रोनाउन क्या होता है? Word used in place of noun. Noun के जगह जो यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं प्रोनाउन, ठीक है। They are use to avoid the repetition of noun in sentence. तो सेंटेंस में नाउन का रिपीटेशन जो होता है ना, उसको अवॉइड करने के लिए हम लोग यूज़ किया जाता है, यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि अब हर बार तो हम लोग सीता सीता नहीं लिख सकते ना, एक बार बता सकते कि हाँ my name is Sita, तो फिर उसके बाद या किसी का भी हम लोग लिखते हैं कि सीता ये है, सीता ये है, हर बार सीता नहीं लिख सकते हम लोग, फिर लेंगे दूसरे सेंटेंस में she is girl, she is something something, इस तरह से सेंटेंस बनाते हैं, ठीक है। तो नाउन के जगह जो यूज़ किया जाता है उसी को प्रोनाउन बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे कि I saw a boy on the roof, इसमें इसमें सेंटेंस आप देख रहे हैं। एंड नेक्स्ट है he seemed to recognise me. He जो यहाँ पे है ना, ही ही यहाँ पे प्रोनाउन है, ठीक है। ही क्या है? प्रोनाउन। ये जो दिख रहा है ना ही, ये आई, आई भी क्या है? प्रोनाउन, ठीक है। अब देखिए काइंड्स ऑफ प्रोनाउन कितने होते हैं। एक होता है पर्सनल प्रोनाउन, ठीक है। तो पर्सनल प्रोनाउंस में जो है ना क्या होता है, this pronoun refers to the words which are used in place of noun referring to person. Person के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। Personal pronoun have the following categorize categorization, okay. तो गाइस प्रोनाउन से क्वेश्चंस कम से कम तीन क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके। थर्टी क्वेश्चन होंगे इंग्लिश से, तो थर्टी क्वेश्चन में थ्री क्वेश्चंस प्रोनाउंस के होंगे, ओके। तो ये पर्सनल नाउन आपको याद रखना, ये पर्सनल नाउन है। और पर्सनल नाउन में क्या क्या आता है, पर्सन के लिए आई यूज किया जाता है, ठीक है। सिंगुलर में होगा आई एंड वेट, तो देखिए पर्सन के लिए यूज किया जाता है, एक पर्सन के लिए सिंगुलर के लिए आई एंड प्लूरल के लिए वी, ठीक है, ये पर्सन के लिए है, ठीक है। और उसके बाद पर्सन you, you के लिए यू ही होता है, प्लूरल में भी यू होता है। और फिर person male female and neuter, male के लिए ही, फीमेल के लिए she and neuter के लिए it and plural में दे। ओके, तो ये होता है nominative case. And objective case में क्या होता है, सिंगुलर में मी, आई का जो यूज होता है मी में, ठीक है, ये आई का अपोजिट है। और वी का जो है ना प्लूरल में ऑब्जेक्टिव केस में अस होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। एंड पॉसेसिव केस में क्या होता है, माई या माइन, एंड, uh, ये होता है आई का, ठीक है, पॉसेसिव केस में आई मतलब मैं के लिए जो है ना, ये पॉसेसिव के लिए माई या माइन होता है। एंड, uh, हमारा मीन्स we के लिए जो है ना, आ, हम लोग के लिए हम लोग ये यूज़ करते हैं आवर या आवर्स, ये पॉजिटिव केस में, ठीक है। और फिर ऑब्जेक्टिव केस में लड़क जो मेल होगा ना, मेल के लिए हम लोग, मेल मीन्स लड़का के लिए हम लोग यूज़ करेंगे हिम, लड़की के लिए हर एंड, uh, it use करेंगे न्यूटर के लिए, ठीक है, इसमें चेंज नहीं होता है। और दे का जो होता है ना, दे का, अ, ये होता है ऑब्जेक्टिव केस में प्लूरल देम होता है, ठीक है, दे देम होता है ना, they them there something something ऐसे होता है। हिज हो गया पॉजिटिव केस में लड़कों के लिए एंड लड़का के लिए, लड़की के लिए हर या हर्स एंड न्यूटर के लिए it's and there और देयर्स ये होता है, ठीक है। रूल्स ऑफ पर्सनल प्रोनाउन, ठीक है, पर्सनल प्रोनाउन का रूल क्या होता है, must be of the same number gender person as the noun for which it stand. Example, I am not one of those who believe everything they say. देखो यहाँ पे आई भी यूज किया गया है, ठीक है, and I not, I am not of those who believe everything they say. And दूसरा एग्जाम्पल क्या है, every man must love his country, ठीक है, every man must love his country. यहाँ पे जो हिज देखो, हिज है ना, सॉरी his दिया हुआ ना, ये जो है ना his, his personal pronoun है। ओके, तो पर्सनल प्रोनाउन का रूल क्या है, a personal pronoun must be of the same number, same number के लिए होता है, जेंडर के लिए होता है, person as the noun for which it stand, ठीक है। रूल टू क्या है, if pronoun is used as the object, अगर प्रोनाउन यूज किया जाता है ऑब्जेक्ट के तौर पर ऑफ the verb और preposition, it should be in the objective case. Okay, जैसे कि He was shouting at me, he was shouting at me, he जो है यहाँ पे प्रोनाउन है, ठीक है। He was teaching him, इसमें मी भी प्रोनाउन है, ठीक है। And, uh, he was teaching me, sorry he was teaching him, okay. Next rule है word such as, as good as, as well as, as soon as, as beautiful as, as intelligent as, etc are followed by nominative case. ये जो है ना फॉलो करते हैं nominative case. When it comes to provide news, no one is as good as he. Okay, तो यहाँ पर भी आपको रूल दिख रहे हैं पर्सनल प्रोनाउन के, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, फटाफट शॉर्ट शॉर्ट में जानते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा है, दूसरा प्रोनाउन है, ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। पहले हम लोग ने पर्सनल प्रोनाउन पढ़ा था, अब ये क्या है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, ठीक है। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो होते हैं ना, are the pronouns in which the action done by the subject, action done by subject turns back upon the subject, back upon the subject. They end in self in singular form और selves in plural form. ये जो होते हैं ना, एंड होते हैं सेल्फ इन सिंगुलर फॉर्म और सेल्फ्स इन प्लूरल फॉर्म। जैसे कि my self, ठीक है, सेल्फ यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं, सेल्फ। एंड होते हैं सेल्फ से, सेल्फ, ठीक है। जैसे कि सेल्फ है सिंगुलर मतलब अकेले के लिए, एंड प्लूरल के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, selves, S E L V E S, selves, ये प्लूरल के लिए यूज करेंगे, प्लूरल फॉर्म के लिए, ठीक है। तो जैसे कि myself, themselves, yourselves, itself, himself, ourselves, ये है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, ठीक है। इसके सेंटेंस कैसे रहते हैं, आपको क्वेश्चंस एक सेंटेंस दे दिया जाएगा और उसमें पूछा जाएगा कि ये कौन सा प्रोनाउन है, पॉजिटिव है, पर्सनल है या रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। तो यहाँ मैं आपको एक सेंटेंस दिखा रही हूँ, यहाँ पे सेंटेंस दिया हुआ है, ही रिजाइंड हिमसेल्फ। देखो हिमसेल्फ दिया हुआ ना, जिसमें भी सेल्फ दिखेगा आपको समझ जाना कि वो पर्सनल प्रोनाउन है, ठीक है। Himself to his failure, okay, ये हो गया। तो इसका रूल्स क्या है, रूल नंबर वन क्या है, reflexive, reflexive pronoun is used with the following verb: absent, avail, apply, enjoy, pride, resign, acquit, revenge, exert, adapt, adjust, it is a example, okay. तो बहुत सारे होते हैं।
तो यहाँ पे आपके एग्जाम्पल्स हैं, कुछ कुछ एग्जाम्पल, कुछ सेंटेंस आपको दिखा रहे हैं कि देखिए, he resign himself to his failure, you should avail yourself of every chance in life, ठीक है, you you should avail yourself of every chance in your life, ये भी क्या है, ये रिफ्लेक्सिव है। ओके, नेक्स्ट है rule, reflexive pronoun is not used with the following verb keep. ये जो वर्ब है ना, इन सब के साथ यूज नहीं किया जाता है कभी भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। कीप हुआ, ठीक है, कीप के साथ यूज नहीं किया जाता है, ब्रेक के साथ यूज नहीं किया जाता है, सेट के साथ यूज नहीं किया जाता, बाथ हुआ, मेक हुआ, स्टॉप हुआ, स्टील, क्वालिफाई, हाइड, इटीसी, बहुत सारे, ठीक है। अब देखो ये जितने भी वर्ब है ना, ये ब्रेक तोड़ना, keep, set, bath, make, stop, steal, qualify, hide, ये सब के साथ यूज नहीं किया जाता है, ठीक है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। और सेंटेंस क्या है, he kept away from the function, he kept away from the function, है ना। एंड दूसरा है she hid in the room, she hid in the room. यहाँ देखो, यहाँ कीप है, बस केप्ट लिखा हुआ है, यहाँ हाँ हिड लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन समझ में आ गया होगा ना। अब हम लोग डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन के बारे में जानेंगे। डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जो होते हैं ना, are use to point out the object to which they refers are called demonstrative, ठीक है। पॉइंट आउट करते हैं ऑब्जेक्ट को to which they refers, okay. जैसे कि this, that, those, such, this, it is, ये होते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, ठीक है। This and that, first rule क्या है, this and that takes singular verb, ठीक है, सिंगुलर वर्ब के साथ, while this, these and those means यहाँ देखिए this and those takes plural के साथ, ठीक है, दीज और those plural के साथ एंड these और that singular verb के साथ, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल यहाँ है that man is our principal, जो यहाँ पे दिया हुआ है that man is our principal, तो ये हो गया। सेकंड सेंटेंस क्या है, this book, this book, that man, यहाँ एक minute, that man is our principal, एक इंसान के लिए बात किया जा रहा था, सिंगुलर हो गया। This books, बुक्स तो बहुत है ना यहाँ, तो बिलोंग्स टू हिम, ये बुक्स बिलोंग्स टू हिम है, ओके। तो इस तरह से आपको प्रोनाउंस पहचानने हैं, रिकॉग्नाइज करना है, ठीक है।
एंड uh, आप बस मुझे एक बात बता दो कि आपके एग्ज़ाम कब तक हैं, क्योंकि मैंने जो देखा था उसमें तो सिक्सटीन और सेवनटीन दिया था। I think change हुआ है थोड़ा बहुत। अगर किसी का एग्ज़ाम सेवनटीन एटीन सेवनटीन को तो नहीं, एटीन नाइनटीन ट्वेंटी को है GNM और anm का, तो बता देना ताकि मैं वीडियो बना दूं आपके लिए, तो आपको हेल्प मिल सके, क्योंकि मैंने पहले वीडियो नहीं बनाया था, मुझे लगा एग्ज़ाम नहीं होगी। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। दूसरा रूल है, दूसरा रूल क्या है? Rule two, pronoun it comes before phrase and clause to which it refers. Pronoun जो है ना, it comes before phrase and clause. ठीक है, जैसे कि it is true that India has won the match, ये ट्रू है कि इंडिया वॉन द मैच. ठीक है, नेक्स्ट है it is confirm that he is wrong. मैंने बहुत सारा सेंटेंस आपको पढ़ा भी दिया, मे भी आपका यहाँ पे ही रिवीजन हो गया बहुत सारा। ठीक है, नेक्स्ट है फोर्थ नंबर है प्रोनाउन का, इनडेफिनिट प्रोनाउन। इनडेफिनिट प्रोनाउन में होता क्या है? Pronoun that does not refers to any person, किसी भी पर्सन से रेफर नहीं करता है, अमाउंट से भी, and a things in particular. ठीक है, किसी से भी नहीं। जैसे कि एनीथिंग, एनीथिंग वो किसी से रेफर है क्या? नहीं ना, कोई पर्सन से नहीं। Something, anyone, everyone, one, anyone. ठीक है, तो ये क्या है? इनडेफिनिट प्रोनाउन। ठीक है, ये क्या है? Indefinite pronoun. I hope कि ये सारे वीडियो आपको हेल्पफुल हो, आपके एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल हो। ठीक है, तो रूल क्या है इनडेफिनिट प्रोनाउन का? फर्स्ट रूल है one if used in a sentence always repeat itself. ठीक है, वन जो है it use in sentence, sentence में always repeat itself. Example, one must respect one's, ठीक है, one must respect one's country for one's sake. Okay, तो वन रिपीट हो रहा है ना, हो रहा है रिपीट। तो सेकंड सेंटेंस है one must obey one's elder, इसमें भी एक बार वन लिए हैं तो फिर रिपीट हो रहा है, तो ये क्या है? ये इनडेफिनिट है। ये क्या है? Indefinite pronoun. रूल्स टू क्या बोल रहा है? Either is replaced by any one. ठीक है, आइदर जो है ना एनी वन को रिप्लेस कर रहा है when we are talking about more than two persons और थिंग्स। जब हम लोग आ, बात कर रहे हैं मोर देन दो पर्सन और थिंग के बारे में। ठीक है, same case apply with none, same case जो है ना अप्लाई होता है नन और नाइदर के साथ। ओके, जैसे कि एग्जाम्पल है I could not, I could not contact any one of the three, ठीक है, क्या बोल रहा है, I could not contact any one of the three, ठीक है, ये एग्जाम्पल है किसका, इनडेफिनिट का। और है example, none of his body part is defective, none of his body part is defective, ये भी रिप्लेस कर रहा है ना, ये भी क्या है, इनडेफिनिट है, ये भी क्या है, इनडेफिनिट प्रोनाउन, ठीक है। अब देखो, each other should be used in speaking of two person और थिंग्स, वन अनदर जो है, one another used in speaking of one more than two, दो से ज़्यादा, जैसे कि we should love one another, we should love one another, तो ये क्या है, indefinite. Shivani and Himani never liked each other, Shivani and Himani never liked each other, okay. तो हमारा चार प्रोनाउन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है रिलेटिव प्रोनाउन, ठीक है। रिलेटिव प्रोनाउन क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है use to contact clause, clause से यूज, क्लाउज के लिए यूज किया जाता है कि कनेक्ट करते हैं क्लाउज को, a phrase, phrase to a noun और pronoun, okay. Who, whom, that, which, whose, it is, ये सब रिलेटिव प्रोनाउन है, ठीक है। क्या है ये सब रिलेटिव। एग्जाम्पल देख ले रिलेटिव प्रोनाउन का। The man who is honest is trusted, um, the man who is honest is trusted. And next है the horse which I had bought was an Arab, ठीक है। ये सब जो है ना, देखो हु हुआ, विच हुआ, ये आ रहा है ना रिलेटिव प्रोनाउंस आ रहा है ना, ठीक है। और इसमें रूल्स भी है, तो रूल नंबर वन है whom and who are used only for person and which is used for things. Who जो है ना और हुम जो है यूज करेंगे पर्सन के लिए, ठीक है, और विच यूज करेंगे किसी थिंग के लिए, ठीक है, विदाउट जिसका लाइफ नहीं है, एंड एनिमल्स के लिए यूज करेंगे विच, ओके। नेक्स्ट रूल है the relative pronoun what is used without any antecedent, it has the meaning the thing और थिंग that. एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या है, I mean what I से, ठीक है, I mean what I से, ये क्या है, relative pronoun. What can not be cured must be endured, okay.
नेक्स्ट है whose is use to refer to person only, person के लिए यूज किया जाता है। Of which is use, of which जो है यूज किया जाता है while referring to lifeless object. Lifeless object के लिए हम लोग ऑफ which use करते हैं और हुज यूज करते हैं पर्सन के लिए। जैसे कि I have a friend whose father is a doctor, हम लोग बोल सकते हैं ना I have a friend whose father is a doctor, या I have friend whose father is a teacher. Okay, and, uh, I saw a watch the dial of which was made of gold. Okay, तो मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे दिए हैं, मे भी आपको समझ में आ रहा होगा। और ये लास्ट वन है, ठीक है, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन। ठीक है, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन क्या होता है, यूज करते हैं फॉर मेकिंग क्यूरीज और आस्किंग क्वेश्चन, क्वेश्चन के लिए। ठीक है, जैसे कि who, what, whose, whom, it is. जैसे कि बोलते हैं ना what is your name, what are you doing this days, which institute, institute have you join for that something, इस तरह से हम लोग यूज करते हैं। ठीक है, which is used in place of who and, uh, what, uh, what when we are referring to choice between two or more than two things or person. Okay, example के लिए of the two brothers which is more intelligent, question पूछ सकते हैं, which is your mothers in the crowd. ठीक है, बोल सकते हैं ना which is your mother, इनमें से कौन से मदर आपकी है। ठीक है, इस तरह से चलिए हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो इसमें बोल रहा है fill in the blanks with suitable pronoun. Suitable pronoun fill करना है, जैसे कि Abha is more beautiful and intelligent than what. तो इस पर राइट आंसर क्या होगा, पहले क्या बोल रहा है, Abha is more beautiful and intelligent than, किससे इंटेलिजेंट और मोर ब्यूटीफुल है, किससे, मी बोल सकते हैं ना, मी, आई यूज नहीं करेंगे ना, मी यूज करेंगे, my self नहीं यूज करेंगे। ठीक है, तो ये है suitable pronoun me. Okay, Abha is more beautiful and intelligent than me. Next है have you, have you any objection to dash going to your house, have you any objection to dash going to your house. ठीक है, तो इसमें राइट, uh, क्या होगा, सुटेबल प्रोनाउन क्या होगा, तो इसमें सुटेबल प्रोनाउन होगा माई। क्या होगा, माई। ठीक है, have you any objection to my going to your house. Okay, नेक्स्ट है this is only thing dash I want. क्या बोल रहा है? This is only thing that I want. तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? दैट, ठीक है, this is only thing that I want, right होगा यही, सुटेबल प्रोनाउन यही है। नेक्स्ट है I do not like, question number 4, I do not like dash of this two magazine, ठीक है, तो क्या बोल रहा है? I do not like dash of this two magazines. तो इसमें राइट क्या होगा? आइदर। क्या होगा? Either. I do not like either of this two magazine. Okay, और है next question number 5, my views are quite different from dash. My views are quite different from dash. तो इसमें राइट क्या होगा? इसमें जो है ना राइट होगा ऑप्शन नंबर डी, योर्स, ठीक है, yours. My views are quite different from yours. Okay, suitable pronoun यही होगा। Come and have supper with us if you are not doing dash thing tonight. Come and have supper with, क्या बोल रहे हैं? Supper with us if you are not doing dash thing night. Okay, tonight. तो इसमें सुटेबल प्रोनाउन क्या होगा? सुटेबल होगा option number B, anything tonight. Okay, अब ये लास्ट होगा। एंड गाइस, मैं मैथ्स की वीडियो नहीं बना रही हूँ, ओके, क्योंकि मैं खुद कंफ्यूज हूँ कि आपके टेंथ लेवल के मैथ्स आएंगे कि ट्वेल्थ लेवल के मैथ्स आएंगे, इसमें मुझे थोड़ी कंफ्यूजन है और मैंने मैथ्स नहीं लिया है ट्वेल्थ में, तो मैं वो नहीं करवाने वाली, ठीक है। मैंने बायोलॉजी से पढ़ा था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं next question. I was unable to say whether dash was a boy और नॉट, ठीक है। I was unable to say whether dash was a boy और नॉट, ठीक है। तो इसमें जो है ना राइट क्या होगा? इट, ठीक है, option number A is right. I was unable to say whether I, sorry sorry, I was unable to say whether it was a boy और नॉट, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। I hope कि आपका एग्जाम अच्छा जाए, ठीक है। Bye bye, take care, good night.